एमएचए की गाइडलाइंस आज ही आई हैं कोरोना को लेकर, इसीलिए मैं उसके साथ शुरुआत करना चाहती हूं, क्योंकि आपकी नजर से सभी लोग समझना चाहेंगे कि कोरोना काल में इस जब हम लॉकडाउन फोर के बाद अनलॉक वन में जा रहे हैं तो उसका अर्थ क्या माने देश, क्या है सरकार की सोच, क्या अब आप लोगों पर छोड़ रहे हैं कि वो सावधानी से चलें तो सुरक्षित रहेंगे?
देखिए अन्ना जी, आज तक भारत, आजाद भारत में जितनी भी महामारी आई या जितनी भी कुदरती आपदाएं आई, इसमें सरकारें लड़ी हैं, इसके खिलाफ सरकारें लड़ी है, अच्छे से लड़ी है। मेरा ये दावा नहीं कि सिर्फ नरेंद्र मोदी सरकार अच्छा काम कर रही है या अच्छे से इसके सामने लड़ी, मगर एक परिवर्तन है। हर बार सरकारें लड़ती थी, इस बार पूरा देश लड़ा है। सबसे पहले जनता कर्फ्यू, उसके बाद दिया जलाकर कोरोना के ग्रसित लोग हैं इनके लिए ईश्वर से प्रार्थना करना, उसके बाद थाली बजाकर कोरोना, घंटी बजाकर कोरोना के जो वॉरियर्स हैं इनके समर्थन में खड़ा होना, सेना, तीनों सेनाओं ने कोरोना वॉरियर्स का सम्मान किया, पुलिस के जवानों ने कोरोना वॉरियर्स का सम्मान किया। एक राष्ट्र, एक जन, एक मन, इस सूत्र को चरितार्थ मैंने पहली बार इतने सालों में होते हुए देखा है। किसी भी प्रकार की आपदा हो, पूरा राष्ट्र जब एकजुट होकर इसके खिलाफ लड़ता है तो नतीजे अच्छे ही आते हैं। और मोदी जी ने पूरे राष्ट्र को एक साथ जोड़कर कोरोना की लड़ाई लड़ी है। इसका परिणाम देखिए, भारत में प्रति 10 लाख की आबादी 12.6 लोग आज तक कोरोना से संक्रमित हुए हैं। वैश्विक औसत 77.6% है, जिसको विकसित देश कहते हैं। ऐसे देशों में जैसे अमेरिका तो 542 है, जर्मनी 217 है, ब्राजील एक है। हम इनसे बहुत नीचे रहे। तो ये आंकड़े ही बताते हैं कि हम ये लड़ाई को बहुत अच्छे से लड़े हैं। जहां तक मृत्यु का दर है, भारत में 2.8% है और विश्व का 6.19% है। मृत्यु के दर में भी हम बहुत पीछे हैं। और प्रति मृत्यु प्रति एक लाख देखें तो भारत में 0.33 है और बाकी देशों में वैश्विक औसत 4.7 है, अमेरिका की 31.6 है, जर्मनी की 10.6 है और ब्राजील की 12.1 है। अब ये आंकड़े बताते हैं कि लड़ाई हम अच्छे से लड़े हैं। और मैं फिर से एक बार रिपीट करना चाहूंगा कि भारत की जनता अगर मोदी जी को अपील को साथ न देती, भारत की जनता मोदी जी की लड़ाई के साथ खड़ी न होती, तो ये लड़ाई इतने अच्छे से हम नहीं लड़ सकते। सारी राज्य सरकारें, सारे अलग-अलग दलों के करोड़ों कार्यकर्ता, भारतीय जनता पार्टी के करोड़ों कार्यकर्ता और कुल मिलाकर 130 करोड़ लोगों ने ये लड़ाई को आगे ले जाना तय किया। इसी का परिणाम है कि आज हम इतनी अच्छी स्थिति में खड़े हैं। कोरोना का संकट है, नुकसान भी हुआ है, तकलीफें भी बहुत लोगों को हुई है, जान भी बहुत लोगों को गई है, मगर इसको विश्व के सापेक्ष में अगर देखते हैं तो हमें लगता है कि ये लड़ाई मोदी जी के नेतृत्व में बहुत अच्छे से लड़े हैं।
अनलॉक-1 को कैसे समझे आम दर्शक जो आपको इस वक्त सुन रहा होगा?
देखिए, अनलॉक-1 संयम के साथ गतिविधियों को चालू करना है, सावधानी के साथ कोरोना पर विजय प्राप्त करनी है और सबके सहयोग से इस संकट से बाहर निकलने का नाम है अनलॉक-1। अब देश के जिस हिस्से के अंदर ज्यादा कोरोना की बीमारी हो, कंटेनमेंट जोन राज्य बनाएंगे, वहां पर सारी जो प्रतिबंध है वो लागू रहेंगे और जहां पर समस्या थोड़ी सरल हुई है वहां पर गतिविधियां भी चढ़ेगी, जीवन भी फिर से पुनः दौड़ता होगा और हम आगे बढ़ेंगे।